Hello guys, welcome to share Bazaar.
Top five का पहला स्टॉक इन्फोसिस है, जिसको जीएसटी विभाग की ओर से एक बत्तीस हज़ार करोड़ का नोटिस मिला है। उसमें ये कहा गया है कि आईजीएसटी पेड नहीं है। अगर ये मामला तूल पकड़ता और दिक्कत बढ़ती है तो स्टॉक पे असर देखने को मिलेगा। दूसरा स्टॉक है टाटा स्टील, जिसके नतीजे भी थोड़े वीक से हैं। साथ ही इनके ऊपर भी एक सत्रह हज़ार करोड़ के मिनरल टैक्स की गाज गिर सकती है। अगर कोर्ट का ऑर्डर इनके खिलाफ आया तो उड़ीसा में दिक्कत हो सकती है। कोल इंडिया के नतीजे ठीक ठाक है, मुनाफा भी बढ़ गया है, वॉल्यूम भी अच्छा पिकअप कर रहा है, मार्जिन में इंप्रूवमेंट है। बैंक ऑफ बड़ौदा के नंबर्स ठीक है, एसेट क्वालिटी में स्लाइट इंप्रूवमेंट है, इंटरनेशनल बिजनेस काफ़ी बेहतर रहा है यहाँ पे। और पांचवें में टाइटन और जुड़ी कंपनियां जो हैं, टाइटन, कल्याण, सेंको, क्योंकि क्रूड में यानी क्रूड गोल्ड में बहुत तेज़ी से दाम बढ़ते हुए दिख रहे हैं। अगर यूएस में रेट कट होता है तो दाम और तेज़ी से बढ़ेंगे, तो भारत में भी इसका असर देखने को मिलेगा, क्योंकि एक तो डिमांड आने वाली है, ड्यूटी कट हुई है, सस्ता है अभी, तो मुझे लगता है कि सोने से जुड़ी कंपनियों पर ध्यान रखना चाहिए।